ये कपड़ा जो हमने पेंट काटी थी, फ्रेंट और बेक काटे उसके साइट में जो बचा है, उस कपड़े को ऐसे बिचाएंगे, खेले शट का फ्रेंट काटेंगे, यहां से, इस तरहे डाउन कलने हैं, शट की लंबाई है, 32 इंच, सोल्डर साले 19, 10 अस्तीन है, 17 अस्तीन की मोरी है, 18 गला है, 45 सीना है, 47 पेट है, 32 लंबाई है, 17 इंच बलाकर निसान लगा लेंगे, साड़े 23, दो इंच पर एक यह निसान लगाएंगे, फेशन का, सीना है, 43 इंच, वोने 10 इंच का हर मोल रखेंगे, सफ़ा दो इंच, सोल्डर डाउन करेंगे, एक पॉन इंच का निसान लगा लेंगे, यह चड़ाते हैं हमारी, बटन जब लगती है, तो पॉन इंच पल्ले उपर चड़ते हैं, अब यह दो निसान लगें, इसके सेंटर में एक निसान लगाएंगे, वो गले का चटवा हिस्सा, गला 18 इंच है, यह जो सेंटर में निसान लगाया है, इसका चटवा हिस्सा लगा लेंगे, अब सोल्डर है, साड़े 19 इंच, ओने 10 इंच, तो यह बाहर बाले निसान से ही लगाएंगे, ओने 10 इंच, और 3 सूत, सिलाई का मार्जन, डला लगवक्त, दाई इंच गिरा देंगे, बाद में छड़ जाएगा, सीना 45 इंच है, 45 का चोटा सबा ग्यारा, यह बाहर बाले निसान से ही लगाएंगे, यह गड़िश बिल्कुत सही है, सबा ग्यारा, यहां पर सिर्फ दो इंच बढ़ाएंगे, यहां से एक इंच कम करेंगे, यहार मोल का निसान लगा लेंगे, सत्रा इंच पर पेट का निसान लगाएंगे, उन्हें कश्टुमर का फ्रेंट का नाप लिया था, तेरा इंच था, तो तेरा इंच और तीन सूच सिलाई का लगा जाएंगे, अब पेट सेंतालीस इंच है, बाराच उकवरतारीस, यह डेड़ इंच की लूजिंग आई है, यह बाहर के निसान से ही, श्यालीस का चोथाई, साड़े ग्यारा, और डेड़ इंच लूजिंग यहां भी रखेंगे, देखते हैं यह सीधा आता की नहीं, यह बिल्कुल सीधा आ गया है, अब इसमें आदा इंच हम मार्जन रखेंगे, बाद में ग्राफों को टाइटाइट होने लगती तो लूज करवा लेते हैं, इसलिए मार्जन जरूर रखेंगे, अब यह अंदर वाले निसान पर टेप को रखेंगे, और इदर बाहर वाले पर इसका सेंटर लगा लेंगे, और हलका ओपन कर देंगे, बर्दी में पर टेप कर निसान लगाएंगे, और साड़े आठ इंच पर पर पाकेट लगेगा, और फिलाप लगेंगे आठ पर, इदर से धाइंच पर लगाएंगे, साइज बड़ा है, इसमें पाकेट लगेगा, यह वाला, सबा पांच, और पोने छे, यह देखिए इदर, मीचे का पल्ला बड़ा है, तो यहां से यहां तक दोनों पल्ले काट लेंगे, इसके बाद एक पल्ले को काट लेंगे, यहां भी एक पल्ले को काट लेंगे, अब देखिए, इस कपड़े को यहां तक काट लेंगे, इसको सीधा काट लेंगे, इसमें उल्टे का निसान लगा देएंगे, इसमें पहले फेशन पत्ति बनाएंगे, उसके बाद काटेंगे फेपल्ले को, इसको साइट मे रख देते हैं, फेशन पत्ती का वीडियो सबी चैनल पर मिल जाएंगे, डिस्क्रिप्टिन में लिंक दे दूँगा, अब इसको ऐसे कर लेंगे पहले हम यह इस तरफ के कपड़े से खोशिस करेंगे कि कटेगा की नहीं बेक काट रहा हैं बेक की लंबाई अगर यहां आती है तो यहां काटेंगे नहीं तो उस तरफ से ही काटेंगे इस तरफ नहीं कटेगी किस्ता कपड़ा चाहिए हमको साड़े तेरा इंच के करिक चाहिए किनार छोड़कर तेरा इंच जाएगा इतरह बराबर कलने कपड़े को सबा तेरा बराबर हो भी आ है इस फल्ले को विछा ले बराबर कल रखें और यह पून इंच का जो निसान लगाया था बेक को उटनी ही रखें किदर भी यह नाब बनाया है मैंने पूने तीन इंच का इसको यहां ऐसे रखें कंदी पर रेंट की यह निसान लगा लें ऐसे तिर्चे में यह वो ने तीन इंच उपर एक निसान लगा लिया और यहां से आधा उंचू पर एक निसान लगाएंगे यह बेक का गला कटेगा यहां से कुछ नहीं करना सबसे पहले यहां से काट लेंगे इसको बोड़ा ज्यादा काट लें यहां से अभी यहां से दो सूत कम कर दें बैक को अब जो रेंट की कंदी है दो सेंटी मीटर का एक लाइन की चलें दो सेंटी मीटर नीचे अब इसको इस लाइन पर रख दें ऐसे बैठ को यहां कोशी बजन रख दें इस तरह अब अब आमने जो गले का निशान उठाया था इसको इदर ऊपर उठा दें ऐसे ही यह आर्मोल वाला भी उठा दें ज्यादा ना उठाएं जहां तक फ्रेंट है हमारा अब गले को काटें यहां अब यहां गला काटते समय ध्यान जाएं कि नीचे की बैक ना कटे एक साथ इसको काट लें ज्यादा ना काटें बस फ्रेंट जित्ता है उतना था काटने यह से ही इसको काटने अब इसको सीधा कर लें अब इस गले को काट कर मिला दें यहां देखिए इस कर्व पट्टी को रख लें इसके बाद यह शेप मिला दें यह लगभग यह सीने का निसान लगा था इसकी सीध में आना चाहिए अब इस वोल्डर डाउन किया था उस निसान से आदा इंच मीचे एक निसान लगा दें यहां कुटका लगा दें यहां पर एक शूल्डर अलग से कपड़ा लगके डल जाएगा बिना जाइंट के मतलब इस कपड़े में सिर्फ टच होगा वो यह मुड़ेगा नहीं बिलकुल तभी यह गलस ही बेठेगा अब इसका आर्मोन ना पेंगे हैं उपर सिलाई का मारजन छोड़कर सबादस यहां भी मारजन छोड़कर 20 इंच आया है देखिए यह कपड़ा बचा है इसको यह से डवल करेंगे और यह किनार छोड़कर 20 इंच पर एक निसान लगा लेंगे आर्मोन इतना आया था इससे भी लगवाद एक इंच ज्यादा काट लेंगे यह इसके हमारी अस्तिन बन जाएगी दोनों यह अस्तिन पहले बनती है आप बाली फिर इसकी कटिंग करेंगे इसका एक वीडियो आपने नहीं देखा तो एंड स्क्रीन में आपको मिल जाएगा यह अस्तिन बनाना देख लें यह 17 इंच है टोटल कपड़ा लंबाई हमको दस इंच चाहिए अराम से बनेगी इसमें अस्तिन अब कपड़ा हमको खडशे के लिए देखना है तो इसमें पार्टिट सोल्डर यह पहले निकालना हमको अभी हमारा फ्रेंट है फ्रेंट में के बगल से भी कपड़ा बचेगा उसमें सोल्डर बन जाएगा बेल्ट यह स किसी नहीं तापिट